नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका चैनल पर। प्यारे विद्यार्थियों, आज ये क्लास फोर्थ है, ठीक है। हमने इससे पहले तीन क्लास power system की कंप्लीट कर ली है। ये वीडियो इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है, अतः आप इंग्लिश मीडियम से हो या फिर हिंदी मीडियम से, आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। इस प्रकार समझाया जाएगा कि आपको पूर्ण तरीके से समझ में आ जाएगा और बिल्कुल भी डाउट नहीं रहता। और अगर इसके बाद भी डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में अपने डाउट ज़रूर टाइप कीजिए, बहुत जल्द से जल्द आपके डाउट का सॉल्यूशन प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। तो आज की क्लास शुरू करते हैं हम। आज की क्लास नंबर है फोर्थ। अगर इससे पहले कि आपने तीन क्लास नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अपलोड है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं आज की क्लास की तरफ। आज की क्लास का क्वेश्चन फर्स्ट और overall question number 31। If F is the load factor, the loss load factor is given by, क्या हो गया इसका हिंदी में समझेंगे हम तो, यदि एफ भार गुणक है तो हानि भार गुणक किस प्रकार दर्शाया जाएगा। तो आपके सामने चार ऑप्शन है। एज इट इज एग्जाम में भी यही पैटर्न रहेगा, इसलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल है ये series. Option A 0.35 F plus 0.7 F two, option B 0.2 F plus 0.75 F two, option C 0.25 F two plus 0.85 F, option D 0.75 F plus 0.20 F two. ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 0.25 प्लस 0.75 एफ टू। ठीक है, तो क्या हो जाएगा इसका आंसर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 32, in a power plant if the maximum demand on the plant is equal to the plant capacity then, क्या हो गया? विद्युत संयंत्र में यदि संयंत्र पर अधिकतम मांग, ठीक है, यानी कि मैक्सिमम डिमांड संयंत्र की क्षमता के बराबर हो तो क्या होगा? चार ऑप्शन है। ऑप्शन है load factor will be nearly 60%, मतलब भार गुणांक लगभग 60% हो जाएगा। Option B plant reserve capacity will be zero, संयंत्र की जो नियत क्षमता है वो शून्य हो जाएगी। Option C diversity factor will be unity, विभिन्नता गुणक एकता हो जाएगा। Option D load factor will be unity, मतलब हिंदी वालों के लिए क्या है, भार गुणक एकता हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option B plant reserve capacity will be zero, मतलब जो संयंत्र है इसकी नियत क्षमता शून्य हो जाएगी। ठीक है, तो option B is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Diversity factor has direct effect on the, विभिन्नता गुणांक का किस पर सीधा प्रभाव होता है, ठीक है। तो आपसे क्या पूछा कि जो विभिन्नता गुणांक है उसका डायरेक्टली इफेक्ट किस पे पड़ता है। ऑप्शन है यूनिट की परिचालन लागत मतलब operating cost of unit, option B उत्पादित यूनिट की लागत fixed cost of the unit generator, option C उत्पादित यूनिट की परिवर्ती लागत variable cost of the unit generator, option D उत्पादित यूनिट की परिवर्ती और नियत दोनों लागत, both variable and fixed cost of unit generator, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 33 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी उत्पादित यूनिट की नियत लागत यानी कि fixed cost of the unit generator is the right answer. तो option B, option B is the correct answer. Option D नहीं होगा बेटा, option C is the correct answer. किसका? 33 वाले का, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले question, question number 34। A consumer has annual consumption of seven lakh eight hundred units, ठीक है, सात लाख आठ सौ। If this maximum demand is 200 kilowatt the load factor will be. ये न्यूमेरिकल टाइप का आपका क्वेश्चन है, ठीक है, डायरेक्ट फॉर्मूला से ये सोल्व हो जाएगा। एक उपभोक्ता सात लाख आठ सौ यूनिट की वार्षिक खपत करता है, यानी कि पूरे साल में, वार्षिक मतलब 1 ईयर का डाटा, ठीक है, 1 ईयर का पूरा डाटा। यदि उसकी अधिकतम मांग 200 किलोवाट है, उसकी मैक्सिमम डिमांड क्या है, एमडी 200 किलोवाट है, तो भार गुणक क्या होगा? तो आपसे क्या पूछा है, लोड फैक्टर पूछा है। तो ऑप्शन है 70%, ऑप्शन बी 20%, ऑप्शन सी 40% और ऑप्शन डी 50%। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C 40% is the correct answer, ठीक है, 40%, 40% is the correct answer, यानी कि ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। प्यारे विद्यार्थियों, अगर कंटेंट अच्छा लगता है तो आप एक दूसरे के साथ अवश्य शेयर करें ताकि उनका भी कुछ बेनिफिट हो, क्योंकि ये वीडियो बहुत अनुभवी शिक्षकों के द्वारा बहुत क्वेश्चन सोच समझकर आपको यहाँ प्रोवाइड करवा दिए जा रहे हैं। इसका सीधा सा मतलब ऐसा है कि पुराने पेपर में आए थे वो क्वेश्चन भी कवर है और साथ में न्यू पैटर्न पर आधारित जो आपकी एग्ज़ाम होने वाली, अगर उनमें भी मैक्सिमम क्वेश्चन यहाँ से आने की संभावना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 35, a generating station supplies the following loads 15,000 kilowatt, ये पूरा आपको डाटा दिया हुआ है, 12,000 kilowatt, 8,500 kilowatt, 6,000 kilowatt and 450 kilowatt. The station has maximum demand of 22,000 kilowatt. Calculate the diversity factor. कुछ नहीं है, सिंपल सा है, आपको पूरा डाटा दिया है और आपको डीएफ यानी कि डाइवर्सिटी फैक्टर निकालना है। एक जनरेटिंग केंद्र है, ठीक है, उसकी बाहर सप्लाई जो कि बाहर सप्लाई करता है, एक केंद्र है सेंटर, वो आपको बाहर सप्लाई देता है यानी कि आपको बाहर देता है पंद्रह हज़ार किलोवाट, बारह हज़ार किलोवाट, छः हज़ार किलोवाट और चार सौ पचास किलोवाट केंद्र की अधिकतम मांग मैक्सिमम डिमांड आपको यहाँ पे दी हुई है ट्वेंटी टू थाउजेंड है, ठीक है। विभिन्नता गुणक का परिकलन ज्ञात करना, सीधा सा बात है, डाइवर्सिटी फैक्टर निकालना। चार ऑप्शन दिए, option A one point nine one, option B zero point five two, option C zero point six eight और option D one point three four. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1.91, ठीक है। तो option A is the correct answer. प्यारे विद्यार्थियों, न्यूमेरिकल सवाल के अगर आप डिटेल्स में सिले वो भी चाहते हैं ना, मतलब ये न्यूमेरिकल है, अभी मैं यहाँ पर आपको बस आंसर प्रोवाइड करवा रहा हूँ समझाने के सामने, लेकिन आप इसका पूरा एक्सप्लेनेशन चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, ताकि हम जैसे ही अगला वीडियो अगला लेक्चर शूट करें तो हम आपको उसमें एक्सप्लेन भी प्रोवाइड करवा दें एज ए पीडीएफ के रूप में, ठीक है, जैसे मैथ्स के करवाते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number thirty six, the maximum demand of a consumer is two kilowatt and his daily energy consumption is twenty unit, his load factor. क्या हो गया, जो उपभोक्ता है उसकी अधिकतम मांग दो किलोवाट है, दैनिक ऊर्जा की खपत है वो बीस यूनिट है, मतलब कि अधिकतम मांग कितनी है दो किलोवाट और डेली कितनी खत्म कर देता है बीस यूनिट, तो उसका भार गुणांक क्या होगा, लोड फैक्टर क्या होगा। ऑप्शन ए twenty one percent, option B ten point one five percent, option C four forty one point six percent, option D fifty percent. इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number C forty one point six percent. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला question thirty six, which of the following is used as a moderator in new nuclear reactors. निम्नलिखित में से किसका उपयोग परमाणु रिएक्टरों में मॉडरेटर के रूप में किया जाता है? ऑप्शन ए हार्ड वाटर कठोर पानी, ऑप्शन बी मिनरल वाटर शुद्ध पानी, ऑप्शन सी डिजाइनेटर वाटर विआयनीकृत पानी, ठीक है, विआयनीकृत पानी मिस्ट, और ऑप्शन डी हैवी वाटर यानी कि खारा पानी। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का राइट आंसर हो जाएगा आपका option number D heavy water यानी कि खारा पानी, ठीक है। रिएक्टर है उसमें मॉडरेटर के रूप में हम खारा पानी का यूज करते हैं। Option D is the correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number Thirty nine, base load of a power station stand for, एक विद्युत स्टेशन का आधार लोड है, मतलब कि जो आपको एक पावर स्टेशन है ना उसके लोड के बारे में पूछा है। तो ऑप्शन ए दो और चार घंटा प्रतिदिन रहता है, या option B twelve twenty four hours per day, option C eight, eight to twelve hours per day, four eight hours per day, ठीक है। मतलब ये जो दो चार लिखा है इसका क्या मतलब हुआ कि यहाँ पे आपका दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है और चार भी हो सकता है। ऐसे ही ट्वेल्व टू ट्वेंटी फोर है, इसका क्या मतलब हुआ कि आपको ट्वेल्व से लेकर ट्वेंटी फोर तक कोई सा भी लोड हो सकता है, जैसे नाइनटीन हो गया, ट्वेंटी वन हो गया, एट्टीन हो गया, है ना, ऐसे ही। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option B twelve to twenty four hours per day, यानी कि बारह से चौदह घंटा प्रतिदिन इज द करेक्ट आंसर. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, आज का लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का। Question number forty, the most of commonly moderator used in nuclear reactor, मतलब जो नाभिकीय रिएक्टर है उसमें प्रयुक्त होने वाला सामान्य मॉडरेटर है। सिंपल सा क्वेश्चन है, थ्योरेटिकल। ऑप्शन ए है आपका ग्रेफाइट सीसा, ऑप्शन बी ऑयल तेल, और ऑप्शन सी ऑक्सीजन है, ऑप्शन डी हैवी वाटर यानी कि खारा पानी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ग्रेफाइट, ठीक है, मतलब सीसा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्यारे विद्यार्थियों, आज के लिए इतना ही, यहीं पे छोड़ते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जब तक के लिए पढ़ते रहिएगा और अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।